हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो eduteriya का 5000 GK का बुक है उसका अगला पार्ट, जो कि सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, जैसे बिहार एसएससी, bihar police और बिहार दरोगा। आगे देखेंगे, पहला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन मोनोसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट नहीं है। इसमें बताना है कि कौन सा मोनोसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट नहीं है, तो इसमें हो जाएगा सुक्रोज। सुक्रोज जो है डाइसैकेराइड का उदाहरण है। और ग्लूकोज, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज मिलके सुक्रोज बनता है। ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज मिलके सुक्रोज बनता है। और इसमें कहेगा सबसे मीठा कौन सा है, तो इसमें सबसे मीठा हो जाएगा फ्रक्टोज। दो नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किस शैली में प्रसिद्ध गया स्थित विष्णुपद मंदिर बना है। गया में जो विष्णुपद मंदिर स्थित है वो कहेगा किस शैली में बना है, तो नागर शैली में बना है। और दक्षिण भारत के जितने भी मंदिर हैं सभी द्रविड़ शैली में बनी है। और गया में जो विष्णुपद मंदिर है ये फाल्गु नदी के किनारे स्थित है और इसे अहिल्याबाई होलकर ने बनवाया था। तीन नंबर क्वेश्चन है, ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख के रचयिता कौन है, तो रवि कृति हो जाएंगे। ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख कहेगा किससे संबंधित है, पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। और दस कुमार चरित के लेखक कहेगा तो दांडी हो जाएंगे। किरातार्जुनीयम के लेखक कहेगा तो भरवी हो जाएंगे। और हरिसेन ने इलाहाबाद के प्रशस्ति अभिलेख के रचना किए थे, जिसका संबंध हो जाएगा समुद्रगुप्त से। समुद्रगुप्त को भा-, भारत का नेपोलियन कहा जाता है और इन्होंने कविराज की उपाधि धारण की थी। आगे देखेंगे, चार नंबर हो जाएगा, सतलज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के भाग को किस नाम से जाना जाता है। सतलज और काली नदियों के बीच जो हिमालय स्थित है उसे कुमाऊं हिमालय कहते हैं। इसका ट्रिक हो जाएगा काश, यानी कुमाऊं का हो जाएगा काश, क से हो जाएगा काली, का से काली, स से सतलज। काली और सतलज के बीच कुमाऊं हिमालय स्थित है। और सबसे इसमें हो जाएगा चार हिमालय में, इस सब हिमालय का भाग है, तो सबसे लंबा हो जाएगा नेपाल हिमालय, जिसकी लंबाई है 800 किलोमीटर। नेपाल हिमालय स्थित है काली और तीस्ता के बीच। और असम हिमालय स्थित है दिहांग और तीस्ता के बीच। इसका ठीक हो जाएगा अदिति। असम स्थित है दिहांग और तीस्ता के बीच। पंजाब हिमालय कहेगा तो सिंधु और सतलज के बीच स्थित है। द्वितीय प्रदूषक, द्वितीय प्रदूषक निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन सा है, तो इसमें हो जाएगा स्मॉग।
कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये हीमोग्लोबिन को ब्लॉक कर देता है। कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत है। कार्बन डाइऑक्साइड कम करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था उन्नीस सौ संतानवे में, ये जापान में हुआ था। बंधुआ मजदूरी व्यवस्था का निराकरण संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? ये अनुच्छेद हो जाएगा तेईस। और अनुच्छेद इक्कीस में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का उल्लेख है। अनुच्छेद उन्नीस में नागरिक के स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। बंधुआ मजदूरी अधिनियम लागू किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। विद्युत धारिता का मात्रक क्या होता है? विद्युत धारिता का मात्रक हो जाएगा फैराडे। और विभवांतर का विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। विद्युत धारा के मात्रक हो जाएगा एम्पियर। आवेश का मात्रक होता है कूलम्ब। आठ नंबर हो जाएगा यूरेनियम के रेडियोधर्मी विघटन का अंतिम उत्पाद है। यूरेनियम के रेडियोधर्मी विघटन का अंतिम उत्पाद कहेगा तो सीसा हो जाएगा और सीसा का अयस्क हो जाएगा गैलेना। थोरियम का अयस्क है मोनोजाइट और इरेडियम का कहेगा तो पिच ब्लेड है। प्लूटोनियम धातु को सफ़ेद स्वर्ण कहते हैं। आगे देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में बाघ परियोजना की शुरुआत कब की गई थी? भारत में बाघ परियोजना की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में। वही हंगल परियोजना कहेगा तो हंगुल परियोजना की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सत्तर में। और गेंडा परियोजना की शुरुआत हुई उन्नीस सौ सतासी में। हाथी परियोजना कहेगा तो उन्नीस सौ बानवे में। दस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमिलित है? तो इसमें हो जाएगा बी। वांडीवास का युद्ध जो था फ्रांसीसी और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुआ था, यानी कि फ्रांसीसी और अंग्रेज के बीच में। वांडीवास का युद्ध कहेगा कब हुआ था? सत्रह सौ साठ में हुआ था। बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में और खेड़ा का युद्ध कहेगा तो सत्रह सौ सात में हुआ था। आगे देख लेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, पांडिचेरी की संधि किसके बीच हुई थी? पांडिचेरी की संधि हुई थी अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में और पांडिचेरी की संधि हुई सत्रह सौ चौवन ईस्वी में। आगे देखेंगे बारह नंबर हो जाएगा, the economic history of India में धन के निष्कासन के सिद्धांत की व्याख्या की गई है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? The economic history of India के कहेगा लेखक कौन है? तो रमेश चंद्र दत्त। रमेश चंद्र दत्त। दादा भाई नौरोजी को ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है और इन्होंने पहली बार धन निष्कासन का सिद्धांत दिया था। व्योमेश चंद्र बनर्जी कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। दूध निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? दूध पायस या इमल्सन का उदाहरण है। आगे देखेंगे चौदह नंबर हो जाएगा, सुपीरियर झील किन दो देशों के बीच स्थित है? सुपीरियर झील स्थित है अमेरिका और कनाडा के बीच में। और सबसे कहेगा मीठा पानी की झील कौन सी है? तो बैकाल झील है जो कि रूस में है। और सबसे बड़ा झील कहेगा तो कैस्पियन सागर हो जाएगा। जीडीपी का आंकड़ा कौन जारी करता है? एनएसएसओ। और इसका गठन हुआ था 1950 में। आरबीआई का गठन हुआ था 1 अप्रैल 1935 में। नीति आयोग के गठन हुआ था 1 जनवरी 2015 में। ये योजना आयोग के स्थान पे लाया गया था इसको। वित्त आयोग के कहेगा गठन हुआ था वित्त आयोग का तो उन्नीस सौ इक्यावन में। इनमें से कौन सा पौधा नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक नहीं है? कह रहा है कि कौन सा पौधा है जो नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में सहायक नहीं है, तो ये इसमें हो जाएगा धान, चना है, सेम भी है और मटर भी है। नाइट्रोजन का प्रयोग, नाइट्रोजन का प्रयोग जो है पैकेज में किया जाता है। और वायुमंडल में सबसे अधिक पाया जाने वाला कहेगा तत्व नाइट्रोजन हो जाएगा अठहत्तर प्रतिशत। आगे देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, ट्राइसम योजना निम्न में से किससे संबंधित है? ग्रामीण विकास से संबंधित है और इसकी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनासी में। और कहेगा ग्रामीण, ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? ग्रामीण विकास संस्थान कहेगा तो हैदराबाद में है और स्थापना हुआ था उन्नीस सौ सतहत्तर में। अठारह नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा देश बाल्टिक देश नहीं है? बोल रहा है कि कौन सा देश बाल्टिक देश नहीं है, तो बेलारूस नहीं है। इसमें हो जाएगा एस्टोनिया, लताविया और लिथुआनिया हो जाएगा। कौन सा नहीं है तो बेलारूस नहीं है। आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि किसे कहा जाता है? आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि कहेगा तो हेनरी विलियम डेरोजियो को कहा जाता है। इन्होंने 1826 में यंग बंगाल, यंग बंगाल का स्थापना किया था 1826 में। और आधुनिक हिंदी साहित्य का जनक कहेगा किसे कहा जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को। आगे देखेंगे 20 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, कौन व्यक्ति तीनों गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित नहीं थे? कौन से व्यक्ति तीनों गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित नहीं थे? तो मोहम्मद अली जिन्ना। और कौन कौन तीनों गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित थे? तो इसमें हो जाएगा बाबा साहब अंबेडकर यानी कि भीमराव अंबेडकर, तेज बहादुर सप्रू और आगा खां। पहला जो था गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1930 में, दूसरा हुआ 1931 में और तीसरा हुआ था 1932 में। एक क्वेश्चन आता है कि महात्मा गांधी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो दूसरा में लिए थे 1931 में और इनके साथ भाग ली थी सरोजिनी नायडू ने। 21 नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसमें हो जाएगा पंचायती राज। पंचायती राज राज्य सूची का विषय है। शिक्षा, परिवार नियोजन और वन ये सभी समवर्ती सूची के अंतर्गत आते हैं। शादी विवाह भी समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। समवर्ती सूची में बावन विषय हैं। संघ सूची में कहेगा तो सौ विषय हैं और राज्य सूची में कहेगा तो इकसठ विषय है। बाईस नंबर हो जाएगा, जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करता है? ये अवतल लेंस के भांति व्यवहार करता है। उत्तल दर्पण का प्रयोग साइड मिरर के रूप में किया जाता है। अवतल दर्पण का प्रयोग डॉक्टर दांत या नाक चेक करने में करते हैं। आगे देखेंगे तेईस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में कौन सुमिलित नहीं है? तो इसमें हो जाएगा पागलपंथी विद्रोह। ये पागलपंथी विद्रोह के नेता कहेगा तो करम शाह थे। और कोल विद्रोह हुआ था 1831 से 33 के बीच में और इसके नेता कहेगा तो बुधो भगत थे। रामोसी विद्रोह के नेता हो जाएंगे चित्तर सिंह और ये हुआ था 1822 ईस्वी में। संथाल विद्रोह के नेता थे सिद्धू और कान्हू। संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ पचपन छप्पन में। संथाल विद्रोह के नेता कहेगा तो स से संथाल, स से सिद्धू कान्हू। रामोसी विद्रोह कहेगा तो चित्तर सिंह हो जाएंगे। कोल विद्रोह कहेगा तो बुधो भगत। पागलपंथी विद्रोह के नेता करम शाह। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित युद्ध को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। तो इसमें हो जाएगा पहले हो जाएगा प्रथम कर्नाटक युद्ध। इस प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ था सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस अड़तालीस के बीच में। दूसरा हो जाएगा बेदरा का युद्ध, ये हुआ था सत्रह सौ उनसठ में। उसके बाद हो जाएगा वांडीवास का युद्ध जो कि अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था सत्रह सौ साठ में। और लास्ट में हो जाएगा प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर में हुआ था। और अंग्रेज डच के बीच बेदरा का युद्ध हुआ सत्रह सौ उनसठ में। वांडीवास का युद्ध कहेगा तो अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में। आगे देखेंगे किस बौद्ध संगीति के दौरान अभिधम्म पिटक की रचना की गई? ये तो तृतीय बौद्ध संगीति के दौरान की गई थी। और पहला कहेगा पहला बौद्ध संगीति कहाँ हुआ था? राजगिरी में। दूसरा कहेगा तब दूसरा कहेगा तो वैशाली में। और तीसरा कहेगा तो पाटलिपुत्र में। और चौथा हुआ था कुंडलवन कश्मीर में। और कहेगा किसका किसका शासनकाल था? पहला पहला हुआ था अजातशत्रु के शासनकाल में, दूसरा हुआ काला कालाशोक के, और तीसरा हुआ था अशोक के शासनकाल में, और चौथा हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। आगे देख लेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम, निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम है, तो देख लेते हैं। पहले हुआ था अगस्त प्रस्ताव जो कि 1940 में हुआ। व्यक्तिगत सत्याग्रह भी 1940 में हुआ था, लेकिन अगस्त प्रस्ताव के बाद हुआ था। व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए पहले चुना गया था विनोबा भावे को और दूसरा बार चुन, दूसरा व्यक्ति चुना गया था जवाहरलाल नेहरू को। पहला व्यक्ति थे विनोबा भावे और दूसरा व्यक्ति थे जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद हुआ था, इसके बाद हुआ क्रिप्स मिशन जो कि भारत आया था 1942 में, और इसके बाद हुआ भारत छोड़ो आंदोलन जो कि 8 अगस्त 1942 को हुआ था। आगे देख लेंगे 27 नंबर है, निम्नलिखित में कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली नदी हो जाएगी कांगो नदी, और मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी है लिम्पोपो नदी। कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी हो जाएगी माही नदी। आगे देख लेंगे 28 नंबर है, कार्टोजेना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? कार्टोजेना प्रोटोकॉल का संबंध हो जाएगा, कार्टोजेना प्रोटोकॉल का संबंध है जैव सुरक्षा से, जो कि 2002 में हुआ था। और कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कम करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल किया गया था उन्नीस सौ संतानवे में, और ये जापान में हुआ था। ओजोन संरक्षण को रोकने के लिए, ओजोन संरक्षण के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किया गया था उन्नीस सौ सतासी में, और ये कनाडा में हुआ था। चश्मे के लेंस के, चश्मे के लेंस में किस कांच से बनाए जाते हैं? यानी कि चश्मे के लेंस में कौन सी कांच का प्रयोग किया जाता है? क्रुक्स कांच का। और फिल्म या लेंस बनाने में, कैमरा के लेंस बनाने में फिलंट कांच का प्रयोग किया जाता है। प्रयोगशाला में कहेगा तो पाइरेक्स कांच का प्रयोग किया जाता है। आगे देखेंगे 30 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित नगरों में किस एक नगर का संबंध महावीर से नहीं है? तो इसमें हो जाएगा लुम्बिनी। लुम्बिनी शहर का संबंध गौतम बुद्ध से था और इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में ही, नेपाल में, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। और बाकी सब वैशाली, पावापुरी और चंपा कहेगा तो महावीर से संबंधित है। वैशाली में महावीर का जन्म हुआ था कुंडन ग्राम, वैशाली कुंडन ग्राम जगह का नाम है और ये वैशाली में स्थित है। इनका जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व में, इनका मृत्यु हुआ था पावापुरी में। 31 नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सही सुमिलित नहीं है? इसमें से जो कलचुरी वंश था ये सही सम्मिलित नहीं है। कलचुरी वंश के कहेगा राजधानी कहाँ थी? तो त्रिपुरी थी। वंश और राजधानी का मिलान करना है तो कलचुरी वंश की राजधानी हो जाएगा त्रिपुरी, और कलचुरी वंश के संस्थापक कहेगा कोकल प्रथम हो जाएंगे। कलचुरी वंश के संस्थापक कोकल प्रथम और राजधानी कहेगा तो त्रिपुरी हो जाएगा। प्रतिहार वंश के संस्थापक हो जाएंगे नागभट्ट प्रथम और इनकी राजधानी हो जाएगा कन्नौज। सोलंकी वंश के संस्थापक थे मूलराज प्रथम और इनकी राजधानी कहेगा तो अहिलवाड़ हो जाएगा। ननु कहेगा तो चंदेल वंश के संस्थापक थे और इनकी राजधानी थी खजुराहो या महोबा। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर हो जाएगा, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? मोढेरा का जो सूर्य मंदिर स्थित है ये गुजरात में स्थित है। और वही कोणार्क के सूर्य मंदिर जिसे ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है कहाँ स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है। और कहेगा इसे किसने बनवाया था? नरसिंह देव प्रथम ने इसे बनवाए थे। और बिहार में सूर्य मंदिर प्रसिद्ध है देव जो कि औरंगाबाद में स्थित है। तैंतीस नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें मजहरनामा सही सुमेलित नहीं है। मजहरनामा के घोषणा अकबर ने पंद्रह सौ पचहत्तर में किए थे। मजहरनामा की घोषणा अकबर कब किए थे? पंद्रह सौ पचहत्तर में। अकबर द्वारा जजिया कर समाप्त किया गया था पंद्रह सौ चौंसठ में। अकबर द्वारा दीन इलाही की घोषणा की गई पंद्रह सौ बयासी में और तीर्थ यात्रा की समाप्ति अकबर किए थे पंद्रह सौ तिरसठ में। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा चौंतीस नंबर, मनसबदारी व्यवस्था में दो अस्पा और सिंह अस्पा का प्रचलन किसने किया? ये किए थे जहांगीर ने। और न्याय के जंजीर कहेगा किसने स्थापित किया था? जहांगीर ही किए थे। जहांगीर के दरबार में बिशन दास चित्रकार थे। शाहजहां के शासनकाल को वस्तुकाल, वस्तुकला का स्वर्ण युग कहा जाता है। और मनसाबदारी प्रथा के कहेगा शुरुआत किसने की? तो अकबर ने किया था। आलमगीर की उपाधि कह, कहेगा कि किस मुगल शासक ने धारण की थी? तो औरंगजेब ने किए थे। चौसा का युद्ध कहेगा कब हुआ था? पंद्रह सौ उनचालीस में हुआ था और ये हुआ था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। आगे देखेंगे छत्तीस नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा विकल्प बंधनों की क्रियाशीलता के सही क्रम में दर्शाता है? तो इसमें हो जाएगा एकल बंध, एकल बंध, उसके बाद द्विबंध, उसके बाद त्रिबंध, यानी सबसे कम हो जाएगा एकल बंध का और उससे अधिक होगा द्विबंध का और उससे अधिक होगा त्रिबंध का। सैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से किस अंग में आवश्यकता से अधिक शर्करा या कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहते हैं? तो ये यकृत में रहते हैं। सबसे बड़ा ग्रंथि कहेगा तो यकृत ही हो जाएगा। हृदय की जांच किया जाता है पेसमेकर से और टीबी रोग फेफड़ा को प्रभावित करता है। और वृक्क के कहेगा इकाई क्या है तो नेफ्रॉन हो जाएगा। वृक्क यानी किडनी का इकाई कहेगा तो नेफ्रॉन हो जाएगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस योजना काल में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? किस योजना काल में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो चौथी पंचवर्षीय योजना काल में। और इसका कहेगा चौथी पंचवर्षीय योजना का समय क्या था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच था। और पांचवी पंचवर्षीय योजना ये एक साल पहले ही बंद हो गई थी। इसका कार्यकाल था उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर के बीच। और उसके बाद छः बैंकों का कहेगा राष्ट्रीयकरण कब हुआ? उन्नीस सौ अस्सी में। पहली बार चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में, उसके बाद छः बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया उन्नीस सौ अस्सी में। उनचालीस नंबर हो जाएगा, जिन वस्तुओं का उपयोग साथ साथ किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? तो जिन वस्तुओं का प्रयोग साथ साथ किया जाएगा उसे पूरक वस्तुएं कहेंगे। आगे देखेंगे चालीस नंबर हो जाएगा, भारतीय मानक समय रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो इसमें हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। भारतीय मानक सेवा मा, भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को कहते हैं और ये भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरता है। और भारतीय मानक समय रेखा यानी साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है देख लेते हैं। पहले हो जाएगा आंध्र प्रदेश, उसके बाद होगा मध्य प्रदेश, उसके बाद होगा उत्तर प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़ और उसके बाद उड़ीसा। पहले आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ये पांच राज्य से होकर साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर भारतीय राज्यों से गुजरती है। इकतालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसमें है बामडीला दर्रा उत्तराखंड में नहीं है, बामडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। सी सुमेलित नहीं है, बाकी सब देख लेते हैं। नथुला दर्रा जो है सिक्किम में है, शिपकिला दर्रा कहेगा तो हिमाचल प्रदेश में है, चांगला दर्रा कहेगा तो जम्मू कश्मीर में है, और माना दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। माना दर्रा उत्तराखंड में स्थित है और बामडीला दर्रा कहेगा तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। आगे देख लेंगे बयालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में पश्चिमी तट की अपेक्षा पूर्वी तट पर चावल की पैदावार अधिक क्यों होती है? भारत में पश्चिमी तट की अपेक्षा पूर्वी तट पर चावल की पैदावार जो कहता है अधिक क्यों होती है, तो उसका कारण बताना है। तो पूर्वी तट पश्चिमी तट से चौड़ी है तथा डेल्टा क्षेत्र है। और भारत में कहेगा सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? पूर्व हिमालय या पश्चिमी घाट। पूर्व हिमालय या पश्चिमी घाट में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। आगे देखेंगे तैंतालीस नंबर हो जाएगा, केंद्र और राज्य विधायी संबंध संविधान के किस भाग में उप उपबंध किया गया है? केंद्र और राज्यों के विधायी संबंध कहेगा तो भाग ग्यारह में है। वही कह देगा सेवाएं किस में है? केंद्र और राज्य के सेवाएं तो भाग चौदह में है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया प्रारंभ करने के लिए कितने सदस्यों का हस्ताक्षर होना चाहिए? जो सदन आरोप लगाया उस सदन का एक चौथाई। और राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ के तहत लगाया जाता है। आगे देखेंगे पैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से किस परिस्थिति में किसी संसद सदस्य की सदस्यता समाप्त हो जाती है? बोल रहा है कि निम्न में से कौन सी स्थिति में किसी संसद सदस्य की सदस्यता जो है समाप्त हो जाएगी, तो इसमें सभी हो जाएगा। कौन कौन से है देख लेते हैं। यदि वह सदन की अनुमति के बिना साठ दिन की अवधि से अधिक समय के लिए सदन की सभी बैठक में अनुपस्थित रहता है तब, यदि उसे सदन द्वारा निष्कासित कर दिया जाएगा तब भी, यदि न्यायालय उस चुनाव को अमान्य या शून्य करार देता है तब भी। इसमें हो जाएगा सभी। इन तीनों में कोई रहेगा तो संसद की सदस्यता जो है रद्द हो जाएगी। आगे देखेंगे छियालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति को भारत के संसद द्वारा महाभियोग लगाकर हटाया जा सकता है। सैंतालीस नंबर हो जाएगा, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है? बोल रहा है कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य निर्वाचन आयोग का प्रावधान है? राज्य निर्वाचन आयोग का प्रावधान है अनुच्छेद 243 के के में, और अनुच्छेद 243 के आई में वित्त आयोग का उल्लेख, राज्य वित्त आयोग का उल्लेख है। और अनुच्छेद 243 के जे में, अनुच्छेद 243 के जे में कहेगा तो इसमें जांच का उल्लेख है, और अनुच्छेद 243 के एच में कहेगा तो इसमें कर विरोध का उल्लेख किया गया है, और अनुच्छेद 243 के डी में कहेगा तो एस टी एस सी का आरक्षण है, और ई में कहेगा तो अवधि है, राज्य निर्वाचन आयोग का अवधि है। आगे देख लेते हैं, अड़तालीस नंबर हो जाएगा, किस संविधान संशोधन में पिछड़े वर्ग संबंधी आयोग का प्रावधान है? कहिए किस संविधान संशोधन में पिछड़े वर्ग संबंधी आयोग का प्रावधान है? तो एक सौ दुवे संविधान संशोधन पिछड़े वर्ग से संबंधित है। 103 कहेगा तो ई डब्ल्यू एस का दस पर दस परसेंट जो आरक्षण दिया गया है वो एक सौ तीनवें संविधान संशोधन द्वारा दिया गया है। सौवें संविधान संशोधन कहेगा तो भारत और बांग्लादेश भूमि विवाद से संबंधित है। एक सौ एकवें संविधान संशोधन द्वारा जी एस टी लागू किया गया था। उनचास नंबर हो जाएगा, history of the freedom movement in Bihar के लेखक कौन है? History of the freedom movement in Bihar के लेखक कहेगा के के दत्ता हो जाएंगे। और तारकनाथ दास ने अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान पत्रिका का प्रकाशन किए थे। डब्लू डब्लू हंटर का फेमस पुस्तक का नाम है the Indian Musalmans. The Indian Musalmans पुस्तक के लेखक कहेगा तो डब्लू डब्लू हंटर हो जाएंगे। पचास नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पचास नंबर क्वेश्चन है, मानव विकास सूची निर्माण में निम्नलिखित में से कौन जुड़ा हुआ है? तो इसमें हो जाएंगे अमर्त्य सेन। मानव विकास सूचकांक कहेगा किसकी देन है? तो महबूब अल हक की देन है, जो कि पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे। अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में और इन्हें भारत रत्न दिया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में। और कुछ वन लाइनियर क्वेश्चन है, इसमें जो महत्वपूर्ण है वो देख लेते हैं। मौर्य वंश की स्थापना कहेगा तो चंद्रगुप्त मौर्य किए थे 345 ईसा पूर्व में। जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहा था। चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस किसने कहा था? जस्टिन ने कहा था। मुद्रा राक्षस के कहेगा लेखक हो जाएंगे विशाखदत्त, और मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए वृषल शब्द का प्रयोग किया गया है। यानी कि बिंदुसार का उपनाम कहेगा तो अमित्रघात भी था, और वही कहेगा अजातशत्रु का उपनाम क्या था तो कुणिक हो जाएगा। बौद्ध विद्वान तारानाथ ने बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता बताया। बौद्ध विद्वान जो तारानाथ थे बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता बताए थे। पुराणों में अशोक को क्या कहा गया है? अशोकवर्धन कहा गया है। और कह रहा है कि मास्की तथा गुर्जरा अभिलेख में इसका नाम अशोक मिलता है। एक क्वेश्चन आता है कि किस अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिलता है, तो इसमें हो जाएगा मॉस्की और गुर्जरा अभिलेख में। मॉस्की अभिलेख कहेगा तो आंध्र प्रदेश में स्थित है और गुर्जरा कहेगा तो गुजरात में है। तो अशोक का सबसे लंबा और सबसे छोटा अभिलेख कौन सी हो जाएंगे? तो अशोक के सबसे लंबा अभिलेख हो जाएगा सातवां और सबसे छोटा कहेगा तो रुम्मिनदेई हो जाएगा। अशोक के समय मौर्य साम्राज्य में प्रांतों की संख्या कितनी थी? तो पाँच थी। अशोक के पहले शिलालेख में पशु बलि की निंदा की गई है और छठवें शिलालेख में आत्मनियंत्रण आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है। आगे देख लेते हैं, मौर्य वंश ने लगभग एक सौ सैंतीस वर्षों तक शासन किया। तो ये लास्ट क्वेश्चन था और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा था लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कुछ सुझाव या सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिए। Thank you.